7 मई 2023 वो डेट जब इस साल आपका NEET का Exam होने वाला है। अब में से हर कोई इस Exam के लिए लंबे टाइम से प्रिपेयर कर रहा होगा, कोई एक साल, दो साल, चार साल या फिर उससे भी ज्यादा। नो डाउट आपने काफी मेहनत की होगी, पर अब जो आपके Exam में ये एंड के तीन महीने बचे हैं, यही डिसाइड करेंगे कि आप NEET के दिन कैसा परफॉर्म करते हैं। लेकिन टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। पैनिक से ज्यादा अभी इस टाइम पे जरूरत है एक फाइनल Study Plan की, जो आपके वीक पॉइंट्स को स्ट्रॉन्ग करे, स्ट्रॉन्ग एरियाज को मेंटेन करके रखे और सबसे जरूरी आपके स्कोर को ज्यादा से ज्यादा इंक्रीज करे। और यही प्लान हम लोग अभी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो सीधा स्टार्ट करते हैं।
O ele é mó piranhão, ele te bota, soca, soca, sem nem ter preocupação. Ele te bota, soca, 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 sem nem ter preocupação. Ele te bota, soca.
देखो, फेब, मार्च, अप्रैल और मई का एक हफ्ता, कुल मिलाकर इतने टाइम में अब हमें हर एक चीज कवर करनी है और हर एक मंथ के लिए हम एक अलग अप्रोच से आगे बढ़ रहे होंगे। लेकिन मैंने नोटिस किया है कि स्टूडेंट्स इन आखिरी के सात दिन में सबसे ज्यादा गलतियां करते हैं, तो मेक श्योर आप यहां पर सबसे ज्यादा ध्यान रख रहे हो। ओके, तो अब दो तरह के स्टूडेंट्स होंगे। पहला, जिनने अभी तक NEET का पूरा syllabus कंप्लीट नहीं किया है। मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट्स इसी कैटेगरी में आते हैं। पिछले साल जनवरी में जब मैं NEET preparation कर रहा था, मेरा भी पूरा syllabus कंप्लीट नहीं हुआ था। और दूसरा वो लोग जिनने NEET का पूरा syllabus कंप्लीट कर लिया। अब देखो, ये चीज सबको पता है, सबसे पहले आपको अपना syllabus कंप्लीट करना है। आपने अपना एक शेड्यूल बनाया होगा या फिर आप किसी ऑफलाइन या ऑनलाइन बैच में पढ़ रहे होंगे जहां आपका syllabus अभी चल रहा है। अगर अभी इस टाइम पे आपका syllabus हर एक सब्जेक्ट में सिक्सटी परसेंट से ज्यादा कंप्लीट है तो आप जिस पेस पे चल रहे हैं वो ठीक है। आप चाहे तो ऐसे ही कंटिन्यू कर सकते हैं अगर आपको लग रहा है कि आपको चीजें अच्छे से समझ आ रही है। लेकिन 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 अगर आपका syllabus अभी तक हर एक सब्जेक्ट में सिक्सटी परसेंट भी कंप्लीट नहीं हुआ है तो आपको अपना करंट शेड्यूल, कोर्स या बैच छोड़ना पड़ेगा। हाँ, अभी छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि देखो अभी आपको डिटेल्स पे फोकस करने के बजाय ज्यादा से ज्यादा syllabus कम से कम इतनी डेप्थ में कवर करना है कि NEET के सवाल आपसे बन जाए। syllabus कंप्लीट करने के लिए वन शॉट सीरीज अभी आपके सबसे ज्यादा काम आने वाली है और physics wallah की उम्मीद 1.0 और 2.0 सीरीज इसके लिए बेस्ट है, जो कि यूट्यूब और वेबसाइट दोनों पर फ्री है, तो उससे पढ़ना स्टार्ट करो। मेरे हिसाब से उम्मीद 1.0, 2.0 से ज्यादा अच्छी सीरीज है, तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप उसी से पढ़ें। जो जो चैप्टर्स आपको नहीं आते हैं वो सब एक एक करके आपको यही से कंप्लीट करना है। लेक्चर्स 1.5 या 2 टाइम स्पीड पे देख लो और अभी आपको क्लास नोट्स नहीं बनाने चाहिए, आप सीधा पीडीएफ से ही बार बार रिवाइज कर सकते हैं। हाँ, लेकिन लेक्चर का आपको हर एक सवाल खुद सॉल्व करना है और एंड पे प्रैक्टिस शीट भी पूरी सॉल्व करनी है, तब जाके आप मान सकते हैं कि आपका कोई एक चैप्टर पूरा कंप्लीट है। फरवरी के पूरे महीने में आप syllabus कंप्लीट करने के साथ साथ पार्ट syllabus मॉक टेस्ट और एक दो फुल syllabus मॉक टेस्ट भी दे सकते हैं। जिनका syllabus कंप्लीट भी हो गया है उनको भी अभी अपने वीक एरियाज पे काम करना चाहिए और पार्ट syllabus और फुल syllabus मॉक टेस्ट देने चाहिए, क्योंकि वैसे ही आपको पता चलेगा आपके वीक एरियाज कौन से हैं और कितना इंप्रूव करने की जरूरत है। और हाँ, जो मैं कुछ देर पहले बता रहा था, अपने ऑनगोइंग कोर्स के आपको लेक्चर्स छोड़ने, टेस्ट नहीं छोड़ने। अगर वहां कोई टेस्ट सीरीज चल रही है तो आपको सारी अटेम्प्ट करनी है, फिर चाहे कोई भी syllabus हो, क्योंकि अभी इस टाइम पे सबसे ज्यादा फायदा आपको मॉक टेस्ट से ही होने वाला है।
ठीक है, ये फेब हो गया। अब मार्च और इससे आगे के लिए हमें अपना स्टडी मटेरियल थोड़ा सा रिड्यूस करना है, क्योंकि लेस सोर्सेज मतलब मल्टीपल रिविजन्स। पहले तो हर एक सब्जेक्ट के लिए एनसीईआरटी और फिर फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए आप कोई एक और स्टडी मटेरियल सिलेक्ट कर सकते हैं, सिर्फ एक। हाँ, लेकिन बायोलॉजी और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए आपको एनसीईआरटी के अलावा कुछ भी नहीं पढ़ना है। और क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने के लिए तीनों सब्जेक्ट्स में सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। वैसे पीवाईक्यूज और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आप NeoNEET App की भी हेल्प ले सकते हैं। आपको रिकमेंड करने से पहले मैं पिछले एक हफ्ते से खुद इस ऐप को यूज कर रहा था और मुझे सच में काफी यूनिक लगी। Let me explain. पहले तो बायोलॉजी सब्जेक्ट के लिए इसमें एनसीईआरटी को 10,000 से भी ज्यादा एमसीक्यूज में लाइन बाय लाइन कवर किया हुआ है। उसके अलावा इसमें 300 से भी ज्यादा पिक्चर बेस्ड क्वेश्चंस है। अब जैसे मैं आपको पीवाईक्यूज की इंपॉर्टेंस समझा रहा था, तो उसके लिए इसमें पास्ट 34 इयर्स के NEET क्वेश्चंस और साथ में सभी चैप्टर्स के लिए असर्शन रीजन क्वेश्चंस भी हैं। अब इस सब के बाद आप एनसीईआरटी 100% रिटेन भी कर पाएं, उसके लिए डेली क्विज और NEET के नए पैटर्न पे बेस्ड वीकली टेस्ट सीरीज भी है। तो बस और क्या चाहिए। अगर आपको ये NeoNEET App इंटरेस्टिंग लगती है, आप इसे चेकआउट कर सकते हैं और मेरा कोड निहायत 60 यूज कर सकते हैं, आपको 60% ऑफ भी मिल जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में। इसके बाद अब मॉक टेस्ट पे आते हैं। ओके, तो अब आपको मार्च के महीने में मॉक टेस्ट की फ्रीक्वेंसी बढ़ानी पड़ेगी और प्रॉपर एनालिसिस भी करना पड़ेगा। देखो, आइडियली तो मैं बोल रहा हूँ कि आपको फेब के पूरे महीने में अपना syllabus कंप्लीट करना है, लेकिन अगर किसी वजह से आपका syllabus फिर भी कंप्लीट नहीं हो पाता है तो फिर भी कोई बात नहीं, आपके पास अभी थोड़ा और टाइम बचा हुआ है। चिल। syllabus में से अभी भी कुछ हिस्सा रह गया है तो आप मार्च के महीने में भी कंप्लीट कर सकते हैं। मार्च के महीने में हर हफ्ते दो टेस्ट तो आपको देने ही चाहिए और अगर आपका syllabus कंप्लीट हो गया है, वेल कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप हर ऑल्टरनेट डे पे एक टेस्ट दे सकते हैं। एक बार जब आपका पूरा syllabus कंप्लीट हो जाए तो आपको अपने सारे सब्जेक्ट्स को दो कैटेगरीज में डिवाइड करना पड़ेगा, कंसेप्चुअल सब्जेक्ट्स और फैक्चुअल सब्जेक्ट्स। अपने कंसेप्चुअल सब्जेक्ट्स के लिए अब हम इंपॉर्टेंट चीजें ही बार बार रिवाइज करेंगे, formulas, important points, reactions, summary, points to ponder वगैरह वगैरह। इन सब्जेक्ट्स में हम लोग कोई एक पूरा चैप्टर या पूरा कंसेप्ट तभी रिवाइज कर रहे होंगे जब टेस्ट में हमें वो चीज नहीं आ रही हो या फिर बार बार गलत हो रही हो। हर टाइम पूरा रिवीजन करने की जरूरत नहीं है, वैसे टाइम भी कहाँ है हमारे पास। और जो फैक्चुअल सब्जेक्ट्स है उन्हें आपको बार बार पूरा रिवाइज करते जाना है और उसके लिए सिर्फ एनसीईआरटी ही रेफर करनी है। और टेस्ट में जो चीज आपसे बार बार गलत हो रही है उसे आप एनसीईआरटी पे ही नोट कर सकते हैं। अब अप्रैल के महीने में आपको टेस्ट और रिवीजन पे ही सबसे ज्यादा ध्यान देना है और टेस्ट की फ्रीक्वेंसी भी आपको अपने ही कंफर्ट के हिसाब से डिसाइड करनी है। आप हर दिन एक मॉक टेस्ट दे सकते हैं, लेकिन अगर आपको बर्डन थोड़ा ज्यादा लग रहा है आप वापस alternate day mock test series पे जा सकते हैं, कोई बात नहीं। अब इसके बाद जो फर्स्ट मई से लेकर सेवेंथ मई तक आखिरी का एक हफ्ता बचता है उसमें आपको एक फाइनल रिवीजन करना चाहिए। बहुत लोग कहते हैं कि NEET से पहले एक दो दिन तक कुछ भी नहीं पढ़ना चाहिए, रेस्ट लेना चाहिए। नहीं, किस खुशी में? Exam के बाद ले लेना जितना भी रेस्ट लेना होगा, अभी रिवाइज करो। इन आखिरी के सात दिन में आपको रिवीजन पे सबसे ज्यादा फोकस करना है, तो इसके लिए आप चाहें तो टेस्ट की फ्रीक्वेंसी कम कर सकते हैं। अभी रिवीजन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और हाँ, ट्राई कीजिएगा कि आपका लास्ट मॉक टेस्ट फिफ्थ मई के दिन हो, ताकि सिक्स्थ मई के पूरे दिन आप सिर्फ और सिर्फ रिवीजन पे फोकस कर सकें। विद दैट बीइंग सेड, अब सेवन मई को आपका NEET का Exam होने वाला है, तो उसके लिए वेट वेट एक मिनट, तब से हम मॉक टेस्ट और पेपर एनालिसिस की बात कर रहे हैं, लेकिन ये कैसे पता चलेगा कि ये सारी चीजें करनी कैसे हैं? सिंपल, मॉक टेस्ट के रिलेटेड ये वाली सुपर डिटेल वीडियो देखो, जीरो से सेवन ट्वेंटी तक सारी चीजें समझ जाओगे। बाय।
What just happened?